रहुत्कार आदाव सत्त्रियकाल दोस्तो महाराश्ट्रा में एलक्षन 2019 का विधानतबगा हो गया और सभी पार्टियों ने अपने अपने ताकत लगाई अपने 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 नसीब के एमेले चुनकर भी लाए फिलाल महाराश्ट्रा में बार्टियंदा पार्टिय और शिव सिना में आपत में घमा सान मचा हुआ है मुख्य मंत्री महाराश्ट्रा का कौन होगा आए बिहुंडी की तरफ चलते हैं बिहुंडी शेहर में सियासत को लेकर बड़ी उसल फदल रही बिहुंडी शेहर में अबू आसिमा अदमी ने जो सीट छोड़ी थी और गोईंडी की सीट पकड़ी थी वो सीट दुबारा दोहजार उन्नीस में बिहुंडी शेहर के पूरप के जो यूथ हैं जो युवा हैं उन्होंने रईफ कासमशेक के नाम कर दी रईफ कासमशेक मुंबई के मदनपूरा में वहां से नगर सेवक भी हैं और जो जानकारियां हैं वहां गटनेता भी हैं हाला कि गटनेता की पुष्टी अभी तक नहीं हुई है मगर जो जानकारियां मेरे पास है बेरहाल मुंबई में नगर सेवक होना भी बड़ी बात है और 2019 का जब चुनाव मारश्या में लगा तो एक बैग अबुआसिम आदमी ने इस नाम को सामने किया और 15 से 20 दिन में चुनावी हमा हमी में घमा घमी में रईश शेक्न चुनकर समाजवादी के बैनर तले आ गए अच्छी बात है चुनकर आना नहीं आना नसीब का खेल है और इसी पट्टे में दो बार शीव सिना से एमेले रहे रुपेश महत्रे इनके सामने हार गए और दो नंबर पर आ गए सबी पार्टियों का अपना अपना परफार्मेंस रहा जो भी रहा अच्छा रहा एम आ इम ने भी ब्योंडी पच्छिम में अच्छी अपनी मेनत दिखाई मगर पच्छिम में मेच चोगले दुबारा चुनकर आये भारतियंता पार्टी के बैनर तले चुनकर आना नहीं आना वो सब अलग बात है मगर आईए बियोंडी शहर की सच्चाई की तरफ चलते हैं बियोंडी शहर की जो सच्चाई है बियोंडी शहर के रस्ते बियोंडी शहर में रहने वाले वो तो देखते ही हैं ब्योंडी शहर से ब्योंडी शहर के आसपास के जो ग्राम पंचाईत के एलाके हैं वहां के रास्ते कांक्रेट के बन चुके हैं मगर ब्योंडी शहर में अभी शुरुआ थे आप लोगोंने गाउं को शहर बनते हुए देखा होगा अगर देखना है तो ब्योंडी शहर आईए ब्योंडी शहर एक गाउं की तरह से लगने लगा है और ब्योंडी शहर के आसपास के जो इलाके हैं वह अब शहर के जैसे देखने में आ रहे हैं क्योंकि यहां रोदगार है रस्ते हैं बियोनली शेहर के कई हदार लोग बियोनली शेहर से लग कर जो ग्राम पंचाईते हैं वहां जो कारोबार है वहां वो काम करते हैं मगर बियोनली शेहर में लूम 50% बंद है पुराने नेताओं की बात करें तो जो है पूरे शेहर के लोग उनके बारे में जानते ही हैं मगर रईशेख के बारे में फिलाल बियोनली शेहर में एक ट्रेंड चल रहा है कि रईशेख रईद भाई अपना भाई काईगर आया तो ये यूथ का नारा है और यूथ हमारे देश का उतना ही देख पाता है जितनी उतकी उम्र है रईशेक के बारे हम बता जाता है कि भाई के बाद बहुत पैसा है तो अगर इस देश के नेताओं का पैसा किसी शहर या गिराम पंचायत के लिए काम आता तो हमारे शहर ये हमारे देश की ये हालत नहीं होती पैसा तो बहुत है आमबानी के बाद भी है तो इसका ही मतलब तो नहीं कि मुंबई की जो सड़के हैं वो सोने चांदी की हो जाएंगे मगर हमारा यूथ जो नारा लगा रहा है मैं देख रहा हूँ हमारी टीम भी देख रहे है भ्योंडी पूरू में इतने बैनर लग रहे हैं हर तरफ रइस शेक, रइस शेक, रइस शेक रइस शेक ने अपने एक स्टेट्मिन में कहा भी ता कि 25 तारिक के बाद या निदीवाली के बाद बियोंडी शेक की तस्वीर बदलेगी खीक है, आम आदमी इस बात को ना समझता हो मगर किसी भी शेक की या किसी ग्राम पंचायत की तस्वीर बदलने के लिए एक सिस्टम होता है महाराष्टा में सरकार अभी बनी नहीं है जब सरकार बनेगी, उसके बाद आमदार निदी के मामला आएगा उसके बाद ही शेर की तस्वीर बदल सकती है हाला कि बदलने की कोई उमीद नहीं है क्योंकि मुंबई से भी रईश शेक के बारे में मदनपूरा से जो वीडियो सा रहे है दो वीडियो मेरे पाद भी मौजूद है वहाँ लोग उन्हें चूडियां और गजरे पेश करने के तैयारी में है कुछ औरतों के इसी वीडियो भी आई है बैराल जो खेल है ये तो स्यासी खेल है और ये कोई नहीं है रईष शेक फिलाल भियोंडी शहर का आधा इस्ता जो उनका इलाका है बड़ी तेजी से उसका दौरा कर रहे हैं और जगा जगा उनका इस्तिक्बाल हो रहा है गर में जब बहु आती है तो शुरुवाती दौर में उसका बड़ा नाम होता है बड़े प्यार से लोग उसको अपने घर में लाते हैं मगर कुछ दिन के बाद जब बहु अपना रंग दिखाती है और नतीजा सामने आने लगता है तो फिर वही लोग कहीं न कहीं उस बहु को भी गलत कहने लगते हैं और सियासत में अक्सर ये देखने में आया है और रईशेक के बारे में तो कुछ अलगी देखने में आ रहा है मुंबई से आकर एक बैग यहां आमदार बन गए